नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक Pakistan से बहुत ही बुरी न्यूज़ आ रही है। दरअसल न्यूज़ यह है कि Pakistan के बलूचिस्तान प्रांत के एक ग्वादर बंदरगाह में एक आतंकी हमला हो गया है और इस हमले में बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो चुका है। बताया ये जा रहा है कि Pakistan में ये जो हमला हुआ है, उन्होंने आठ हमलावरों को मारकर गिरा दिया है वहाँ की पुलिस और सुरक्षा बलों ने। दरअसल दोस्तों, न्यूज़ क्या है ये पूरा विस्तार से बताते हैं। दरअसल दोस्तों, Pakistan में ग्वादर एयर पोर्ट है, उस पोर्ट की जो बनाने का जो जिम्मा है वो चीन के पास है। चीन इसको डेवलप कर रहा है अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो उसने ले रखा है, उसके तहत ये सीपैक यानी कि चाइना Pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर जो इसके तहत वो अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर रहे हैं, उसमें ये ग्वादर का बंदरगाह भी है, उसको ये डेवलप कर रहे हैं। और बलूचिस्तान के लोगों की उपेक्षा करके इसको डेवलप किया जा रहा है। बलूचिस्तान के लोग बिल्कुल नहीं चाहते कि चाइना का वहाँ पर इन्फ्लुएंस हो, तो उसको हमेशा इस तरह के चीज़ों को हटाने के लिए वहाँ पर ये जो विरोध होता रहता है वहाँ के लोगों का कि चाइना के लोगों को यहाँ से हटा दीजिए, लेकिन Pakistan की गवर्नमेंट बिल्कुल भी वहाँ से नहीं हट रही है, हटा रही है इन Pakistan चाइनीज़ लोगों को। दरअसल बलूचिस्तान के लोगों का कहना ये है कि आप हमसे यहाँ से सारा रेवेन्यू, यहाँ से सारा मिनरल्स निकालते हैं, जितना भी ज़मीन से निकलने वाली चीज़ें होती हैं, जो लोहे की चीज़ें होती हैं, आयरन, आयरन और हो गया, और जो भी मटेरियल्स होते हैं, जो रॉ मटेरियल्स होते हैं, जो ज़मीन से निकाले जा सकते हैं, खनिज, वो सारे निकाल कर आप बेच देते हो। और जब डेवलपमेंट की बात आती है बलूचिस्तान में, वो आप करते नहीं हो, वो सारा इन्वेस्टमेंट आप करते हो अपने पंजाब प्रांत में। तो इससे क्या होता है, बलूचिस्तान के लोगों का डेवलपमेंट हो नहीं पा रहा। तो वो ये चाहते हैं कि चाइना जो अब आ रहा है यहाँ पर, ये अपने पैसे लगा रहा है और ये हमारी ज़मीनों को हड़प कर रहा है और हमको कुछ मिल नहीं रहा है इससे। तो बलूचिस्तान में आए दिन देखा जाता है कि ये जो भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं चाइना की तरफ से, उनमें ये हमले करते रहते हैं। तो वही हमला आज एक इनके बंदरगाह पर हो गया है और लेकिन पुलिस और सुरक्षा बलों की सूझबूझ की वजह से आठ लोगों को उन्होंने मार कर गिरा दिया है। अब आपको बता दें कि ये जो सीपेक है, इसकी जो इन्वेस्टमेंट इसमें करनी थी चाइना को, ये 46 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करनी थी, लेकिन 2017 के आते आते इसमें इन्होंने इसकी कॉस्ट जो बढ़ा दी है 62 बिलियन डॉलर। कहाँ 46 बिलियन डॉलर था, अब कहाँ बासठ बिलियन डॉलर की कॉस्ट पहुँच चुकी है। अच्छा, एक चीज़ और आपको बता दें कि ये जो हमला हुआ है ये पहली बार नहीं हुआ है, ये इससे पहले भी चीन के लोगों पर हमला वहाँ पर हो चुका है और इसके लिए चीन ने काफ़ी नाराज़गी व्यक्त करी थी पाकिस्तानी गवर्नमेंट से उस वक्त की। तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने चीन के लोगों को ये अलाउ कर दिया था कि वो अपने साथ एक हथियार भी रख सकते हैं, उसके बावजूद ये सोचिए हो गया है।
और ये चीन के लिए भी काफ़ी सोचना पड़ेगा चीन को, क्योंकि इसी साइट पर चीन के इंजीनियर्स अपना काम में लगे हुए थे। अब और भी ज़्यादा न्यूज़ इस पे इससे रिलेटेड आएगी, then मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा कि बेसिक सारी एक एक डिटेल क्या है इस पर। ओके, धन्यवाद।